नमस्कार साथियों तो अभी की इस वीडियो में हम वर्कशीट दो, जिसमें हम पूर्णांकों से संबंधित दैनिक जीवन की समस्याएँ देखेंगे और इससे हमें एक चीज़ समझ आएगी कि हम जो पढ़ रहे हैं, उसका हमारे जीवन में कुछ उपयोग है या नहीं, या बस ऐसे ही पढ़ रहे हैं। तो आइए देखते हैं इसका कहाँ कहाँ उपयोग है। सबसे पहले होगा समुद्र तल में। समुद्र तल देखिए मैं बताती हूँ क्या होता है। एक समुद्र है, ठीक है, उसका भी तो कोई तलवा होगा, जैसे नदी का एक तलवा रहता है तो ऐसे समुद्र का भी होगा। तो उसी जो तल को तलवा रहता है उसी को हम कहते हैं समुद्र तल। समुद्र तल से ऊपर की ओर जो ऊंचाई नापी जाती है उसे हम देखो पॉजिटिव यानी कोई धन के साइन से लेते हैं। कुछ साइन नहीं लगा यानी क्या बोला था मैंने, धन होता है। और उसके नीचे की जो दूरियाँ होती है वो लेते हैं हम माइनस साइन में। मतलब एक तरीके से हमने स्केल जो हमारी ऐसी थी उसको हमने ऐसी बना दिया, ठीक है, और वो हम लेते हैं फीट में। अब ये होता है हमारा थर्मोमीटर। थर्मोमीटर भी आपने देखा होगा कि जीरो के जो ऊपर के साइन होते हैं यानी दस बीस तीस चालीस ऐसे, वो होते हैं पॉजिटिव, इसका मतलब होता है गर्म। और अगर नेगेटिव में साइन होता है यानी होता है ठंडा। इसी कारण जब भी देखिए एसी में भी अपन बोलते हैं कि अगर अपने को ठंड लग रही होती है एसी में, तो अपना कहना रहता है कि यार और टेम्परेचर बढ़ा दो, या फिर अपन बोल देते हैं कि अरे बहुत ठंड लग रही है, इसे ठंड को कम करो। अपन ठंड को कम करने की बजाय अपन बोलते थे इसका तापमान कम करो, लेकिन वो कहना गलत है। तापमान कम करने का इनका मतलब हो जाएगा कि अगर अभी माइनस बीस है तो अभी आप माइनस तीस कर दो, समझे। तापमान कम करने का नहीं बोलना है आपको, क्या बोलना है, ठंडा कम करो या फिर तापमान बढ़ाओ। तापमान बढ़ाओगे तो कहाँ जाओगे आप, ऊपर की ओर, यानी थोड़े गर्म में जाओगे, समझ गए। अब से ऐसा ही बोलना आप। आगे देखते हैं। देखिए ये उधार और प्राप्त, जैसे ऋण और धन, उनके जो नाम है वही समझ आता है। ऋण यानी होता है कर्ज, उधार, और धन यानी होता है पैसा। यानी जो प्लस के साइन होते हैं ये होते हैं पैसे की या प्राप्त जितना किया मिला, और उधार यानी दिया, किसी को कर्ज दिया, कर्ज लिया ऐसा, तो वो नेगेटिव, मतलब इनके शब्दों में ही इनके अर्थ छुपे हैं। आइए अब देखते हैं, ये अपन ने सीखा, अब इनके प्रश्न जो दिए वो करते हैं। एक कमरे का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस है। उस कमरे को ठंडा करने के लिए कमरे के तापमान को 40 डिग्री सेल्सियस से 5 डिग्री प्रति घंटे की दर से कम करने की आवश्यकता है। प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा? तो इनने कहा है कि अगर एक घंटे में वो 5 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है, वो मतलब वो तापमान गिर जाता है, तो आप बताइए 10 घंटे बाद उस कमरे का तापमान क्या होगा? कहने का सीधा तात्पर्य यह है कि अभी मान लीजिए 40 डिग्री तापमान है, एक घंटे बाद हो जाएगा 35 डिग्री, दो घंटे बाद 30 डिग्री, ऐसे पाँच पाँच करके कम हो रहा है। तो बताइए 10 घंटे बाद कितना कम हो जाएगा? तो देखिए एक घंटे में 5 डिग्री कम हो रहा है, तो 10 घंटे में कितना हो जाएगा, 10 गुणा 5 यानी 50 डिग्री। तो 40 में से 50 हम घटा देंगे तो उत्तर आ जाएगा। अब घटाने की विधि सरल देखिए, जब भी कोई संख्या आपको ऐसी लगे कि यार कैसे घटाएं, ज़्यादा वाली संख्या है, तो आपको क्या करना है, असमान चिन्ह है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो क्या होगा यहाँ पे, नेगेटिव यानी घटेगा। अब अपन छोटे में से तो बड़ा नहीं घटा सकते, तो पचास में से चालीस घटाएंगे तो कितना आया, दस। अभी नेगेटिव को मत देखिए, यानी ये ऋण चिन्ह को। फिर देखिए कि कौन सा चिन्ह बड़ा है, मतलब पचास अंक बड़ा है और चालीस में से कौन बड़ा है, पचास बड़ा है, तो उसके ऊपर कौन सा चिन्ह है, ऋण का चिन्ह है, तो यहाँ पर चिन्ह ऋण का लगेगा। अब समझ आया आपको क्या लगाना रहता है। जब असमान चिन्ह होते हैं पॉजिटिव नेगेटिव, तो घटता है और चिन्ह उसका लगता है जो खुद बड़ा है, है ना, बड़े की चलेगी ना। <laughs> ऐसा नहीं है, पर यहाँ गणित में ऐसे ही चलेगा। एक समय पर ऑस्ट्रेलिया में सबसे कम दर्ज तापमान माइनस नौ डिग्री सेल्सियस था। उसी समय पर अंटार्कटिका ऑस्ट्रेलिया से पाँच गुना ज़्यादा ठंडा था। अंटार्कटिका का तापमान ज्ञात कीजिए। इनका कहने का मतलब है कि अंटार्कटिका का जो तापमान था वो पाँच गुना तापमान था ऑस्ट्रेलिया का, तो हमने पाँच गुना माइनस नौ कर दिया। भाई माइनस नौ था अपने को प्रश्न के हिसाब से ऑस्ट्रेलिया का, तो नौ पंचे पैंतालीस, और अपन ने देखा था एक धन है एक ऋण है, तो अपन क्या चिन्ह लगा देंगे, ऋण का चिन्ह लगा देंगे। आइए अब आगे देखते हैं। एक पनडुब्बी समुद्र तल से 800 फीट नीचे स्थित है। यदि वह 250 फीट ऊपर उठती है तो उसकी नई स्थिति क्या होगी? तो समुद्र तल से वो 800 फीट नीचे, अभी मैंने आपको समझाया था कि समुद्र तल से जो अपन नीचे की गिनती लिखी जाती है वो ऋण के चिन्ह के साथ लिखी जाती है, तो हमने लिख दिया माइनस आठ सौ। फिर हमने बताया कि उसे उठाया कितना गया, 250, तो नई स्थिति क्या होगी, माइनस आठ सौ धन दो सौ पचास, तो हो जाएगा ये हमने काटा। अब देखिए माइनस आठ सौ और धन दो सौ पचास, असमान चिन्ह है तो क्या होगा, घटेगा, तो आठ सौ में से दो सौ पचास कम कर दिया। फिर चिन्ह किसका लगेगा, जो बड़ा है, तो कौन बड़ा है यहाँ, आठ सौ बड़ा है, तो उसका चिन्ह क्या है, ऋण का, तो ऋण लगा दिया हमने। आगे देखते हैं। खैर यहीं पे वीडियो ख़त्म हो जाती है, इस वर्कशीट में इतना ही था। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।